नमस्कार में साक्षी MNS News Live में आप सभी का स्वागत करती हूँ आए देखते आच की खास खबर भगवान शिव के आरदना करने से पूर्ण होती है मनुकामना श्री शंकर देवस्तान आश्रम डेमरी के श्री श्री महामनलेश्व स्वामी दिशेशानन गीरिन जी ने कहा कि मा शिवरात्री में भगवान शिव सच्चे मन से आरदना की तो मनुकामना पूर्ण हो जाती है स्वामी दिनिशानन जी ने खास MNS News को दिये एक मुलाकात में शिव महिमा का वो वर्णन करते हुए मा शिवरात्री को विशेश महत्व होने से पूरे विश्व में शिव के आरदना की जाती है आईए देखते हमारे भंडारा ब्यूरो चेफ नेशाद लांजवार की खास कबर कापिस रद्दालो की भीड़ भी होती है आज महास्иса जी के मादेन से महास्वाध्र के खास परव पर क्या महास्वात्री का विशेश महत्व है पारश्वा है क्या विशेश महत्व है सर पर्थम पहले तो मैं आपको महाशिवरात्री के महान पर्वपर और मंगल में पाउन आउशर पर आपको मंगल में कामना देता हूँ और इस सुह आउशर पर आप जब यहां पर आए हैं यह तो बड़ा सोभाग की बात है वेशे महाशिवरात्री का जो पर्म मनाया जाता है यह हम लोग मनाते हैं इसका विशेश महत यह है कि भगवान शिव और पार्वती का तो बिवाह भी इस दिन हुआ था और साथ में इस दिन ध्यान ये किया जाए अगर तो पावरानिक दर्ष्टी से देखें देखते हैं तो भगवान शिव जो है जब तपस्चरिया में लगे थे हिमाले में हिमाले में तपस्चरिया में बैठे थे तपस्चरिया छोण करके जब उनकी समाधी समाधी तूटी समाधी तूटे दूसरी द्रस्टान तैसा भी है बताया जाता है सास्त्रों में कि भगवान शीव का जो है आज जन्म भी हुआ था जन्म भी है भगवान शीव का जन्म की हिसाब से भी महा शुरात्री का प्रभ विशेश रूप से मनाया जाता है और आज के दिन संपूर्ण भारत वर्ष में संपूर विष्व में भगवान शिव की आराधना की जाती है भगवान शिव की आराधना सब लोग नियम से सास्री पद्धती शिलो करते हैं और अपने स्रद्धा और भक्ती के अनुसार जो सेवा करते हैं भगवान शीव को उनको मनुवांशित्फल भगवान शीव प्रदान करते हैं, अन्तमे मैं भगवान शीव की स्थिति मैं आपको करना चाहूंगा कार मूलं तुरीयं गिराग्यान गोती तमीशं गिरेशं करालं महाकाले कालं कृपालं कृपालं गुनागार संसार पारं नतोहं तुसारा द्रिशंकाशिगोरं गभीरं मनोभूत कोटी प्रभाशी सरीरं इश्परू मौले कलोलनी चारुगंगा लशद बालबालेंद्र कंठे भुजंगा नागेंद्र हराय त्रिलोचनाय भसमंगराय महेसराय नित्याय सुधाय दिगंबराय तसमैनकाराय नमहाशिवाय और भगवान शिव ने भी कहा था देखो ध्यान में सुनिए जब भगवान शिव की समाधी तूटी उस समय सती से बोला था भगवान शिव ने साक्षी भूत बन करके कहा कि बिना हरी भजन के जीव का कल्यान नहीं है हरी भजन ही सार है इसलिए हरी भजन के साथ साथ भगवान शिव की आराधना भी सत है शिव आराधन से मन की सांती होती है शिव आराधन से सारे कष्टों का निवारन होता है और शिव का आराधन जो करते हैं जीव उनके सभी मनो कामनाय पूर होती हर प्रकार से संकट दूर होते हैं और संकर्ट निब्रत्य होने के बाद मनो आंशित्फल की प्राप्ति होती है इस प्रकार भगवान सीव की आराधना की जाती है और भगवान सीव की आराधना करने के बाद उनका विधुवत पूजन पाठ करते होए उनका आराधन करते होए अपने भगवान सीव का नाम जब करते हैं इसी में जीव का कल्यान हो जाता है बोली संकर भगमाने की जे उमापति महादेव जी की जे हरी ही ओम सांती सांती सुसांती रभवतू सवामी जी ने अमरुद्थि लिवानी से सिव जी की महिमा का बहुत अच्छी तरह से वर्णन किया है और निची तुरूप से लिवोधू पुजार चाम भक्ति भाव से करते हैं तो हमारी भी मनोकामना पूरी होती है इनके एमरुत तुलिवानिस से हमको समझ में आ गया है निची तुरुप से अगर भगवान सिव की हम पूर्ण मन से दिल से और तन से अगर पुजा कर लेते हैं तो भगवान भुले शंकर अपनी म अनुकावना पूरी करने में सहाता करते हैं, हमें आशरवाद देते हैं, मैंने शाद लांजवार, MNS News, मंदारा.